हेलो बच्चों क्या हाल चल आपके कैसे हैं आप देखो आज हमें डेप्रिसेशन का चेप्टर शुरू करना मेरे बच्चे बहुत सिंपल चेप्टर है बहुत प्यारा लिखिये मेरे साथ यहां पर डेप्रिसेशन डेप्रिसेशन अकाउंटिंग डेप्रिसेशन अकाउंटिंग मतलब आप समझ लो इससे सिंपल इससे प्यारा कोई चेप्टर हो ही नहीं सकता बश्रते के इस चेप्टर में कुछ टेक्निकल वर्ट से कुछ कौंसेप्ट हैं जिस पर हमें मास्ट्री करना पड़ेगा और अच्छे हर जगा आपको पढ़ाया जाएगा इसलिए आप एक काम करेंगे इस चेप्टर के अंदर में जितनी सारी बाते बताऊंगा उसको ध्यान से समझना और अपने दिमाग में हमेशा के लिए बैठा लेना ताकि आगए चेप्टर बहुत आपके लिए स्ट्रोंग हो करते हैं इसी प्रोसेस में आप मेरे साथ लिखेंगे पहले note no.1 सरी depreciation क्या होता है वही समझाूंगा बच्चे पूरी ग्लास में पहले आप लिखो note no.1 लिखना depreciation डप्रीसेशन लिखी मेरे साथ depreciation is charged depreciation is charged on all depreciable assets, on all depreciable assets जितने भी depreciation charge करते हैं they are charged on all depreciable assets कहते हैं कि during its during its depreciable life depreciable life depreciable life on its लिखी यहां पर on its depreciable value on its depreciable value फिर इतने सारे word depreciable के हां मरे बच्चे आप बहले लिखो मैं आज की class में एक एक word पर आपका command कराऊंगा आप चिंता ना करना लेकिन आप एक काम करो पहले तीन word आप यहां पर underlining करो एक आपका depreciable assets एक आपका depreciable life और third depreciable value बच्चे एक तीन word ही आपको depreciation के starting से enter लेके चलेंगे और विश्वास दिलाता हूँ यह chapter आपके लिए बहुत simple बनेगा लेकिन उसके पहले आपको यह समझना होगा इस तीन word को समझने के पहले यह depreciation word कहां से आया आखिर business के अंदर में accountancy के अंदर में accounting के अंदर में depreciation word क्यों आया मैं उसके बारे में आपको समझाना चाहता हूँ पांच मिनिट का समय लोगा पांच मिनिट का समय जो बाते अब लिखूंगा वो आपको लिखना नहीं है बस मेरी बाते सुनना अगर यह समझ में आगया तो फिर वहाने को हम आगे बढ़ाएंगे आप लिखना बंद करेंगे मैं बताओं आपने कभी नाम सुना है क्या संतोष सर का नाम सुना बच wr के आपने अठी बोलो ना हाँ ये ना सुना है के नहीं सुना है सर सूना है सर सूना है, बताओ आगे क्या बूलना है? मैं आपके संतोश तर, यानि कि मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं एक business करता हूँ और मेरा business जो है ना वो किस नाम से चलगा है? COC यानि कि concept online class के नाम से मैं इसके नाम से business करना हूँ किसका business करना हूँ education का मैं आपको बताओं कि एक वर्ष में मान लो 2019 2019 मान लो कोई भी यह ले सकते हो 2019 2019 मतलब जो मेरा current year है मेरे बच्छे इसमें जितना भी में कमाऊंगा जो भी कुछ कमाऊंगा उस income पे मुझे government को tax देना होता है यहर एक आदमी करता है आपके मम्मी पापा भी जो कमाते हैं वो अपने income पे जितना वो कमाते हैं उस पे वो tax पे करते हैं government को आप पढ़ेंगे आगे जब बड़े हो जाएंगे इंकम टेक्स में आपको पढ़ाया जाएगा लेकिन मैं अभी income टेक्स में नहीं जा रहा है मैं accounting की बात कर रहा हूँ यह depreciation वर्ट क्यों आया मैं उसके बारे में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मरे बच्चे तो होता क्या है कि हमारे देश में जो भी आदमी income कमाता है उस income का कुछ पार्ट government को tax पे करना होता है तो मुझे भी पे करना है अब मैं आपको बताओं कि 2019 में मैंने एक साल में क्या क्या किया देखो जब आप मेरा मानलो business का पहला साल है जब मैंने स्टार्ट किया ना मतलब काम करने के लिए तो मेरे बच्चे मैंने कई सारे खर्चे किये मैंने एक आपका यहां पे furniture purchase किया furniture जिस furniture पे बैठके मेरे बच्चे पढ़ेंगे मानलो 2 लाख रुपे का मैंने furniture purchase किया 2 लैक्स रुपेज का इसके बाद क्या हुआ कि मैंने एक जगा लिया आपका किराए पे और किराए पो लेके पढ़ाना शुरू किया मेरे बच्चे एक साल पूरे 2019 की बात कर रहा हूँ 2019 में क्या हुआ कि मैंने अपने बच्चों से fees जो collect किया fees मतलब जो मेरा income हुआ fees आपका जो मैंने collect किया एक साल में वो आपका मानलो बच्चे से मैंने 10 lakhs का fees collect किया 10 lakhs रुपे का मेरे पास 10 lakhs रुपे फीस आए बच्चों से तो government ने कहा कि देखो जी आपके पास 10 lakhs रुपे fees आए हैं आपको इस 10 lakhs पे tax pay करना पड़ेगा government ने मांगा कि आप भी कमा रहे हो आपको भी tax pay करना होगा लेकिन मैंने government को यानि कि income tax authority को मैंने इस बात को समझाने की कोशिश की कि देखो जी ये जो 10 lakhs रुपे fees मेरे पास आए है ना ये सारा मेरा income नहीं है इस income को करने में मैंने बहुत सारे खर्चे भी किये 2019 के अंदर में मैंने जिस building में बच्चों को पढ़ा रहा हूँ उसका rent भी पे किया मेरे पास कुछ employee कर रहे हैं उनको salary भी पे किया मैंने advertisement भी कराया है मैंने commission भी पे किया बहुत सारे मैंने खर्चे किये मैंने बच्चे government ने का कि ठीक है किया है rent मानलो मैंने पे किया है two lakhs रुपीज का amount पूरे साल में मेरे पास कुछ employee काम कर रहे थे मेरे बच्चे मैंने उनको salary पे किया है मानलो एक लाख रुपे का amount मैंने advertisement भी कराया था और advertisement मानलो मैंने fifty thousand खर्च कर दिये मैंने कुछ लोगों को commission भी pay किया था उस commission पे मानलो मेरे खर्च और आपके 50,000 रुपे हो गए fifty thousand का मैंने बहुत सारे खर्चे किये थे इस fees को earn करने में हाँ मेरे पास telephone भी है आपका telephone bill भी आया था उस telephone bill पे भी मैंने क्या क्या मानलो एक लाक रुपे खर्च कर लिए एक लाक रुपे खर्च किये बहुत सारे खर्चे कर लिए मेरे बच्चे मैंने मानलो मैंने printing भी कराया books का आप समझे रोना ही मेरे खर्चे होते हैं printing आपका हुआ जिसमें कि आपका सुपोज कि वन लाक रुपे और खर्च हुए डमी फिगर है इतने सारे खर्च हो गया अब मैंने गॉर्मेंट को कहा कि मेरा मैंने जो फीस दस लाक रुपे कलेक किया है उतना मैं नहीं कमाया इस तेल लाक को अर्ण करने में मैंने 2 प्लस 3, 4, 5, 6 लाक रुपे मैंने खर्च कर दी है मैंने 10 लाक रुपे कहां कमाया बिजनेस से 10 लाक रुपे फीस आये थे लेकिन 6 लाक खर्च भी तो हो गए तो गॉर्मेंट ने कहा कि ठीक है जी आप एक काम करो कोई बात नहीं हम आपकी बात मान लेते हैं और आपने जो ये 10 लाक रुपे फीस कमाया है उनमें से आपने 6 लाक खर्च कर दिया बिजनेस के लिए तो उसको मैनस कर लो आपका जो प्रोफिट बना जो प्रोफिट बना वो 4 लाक रुपे बन गया मैं इतनी इतनी जो बाते बताया गौवर्मेंट ने मेरी बात मान ली वो कहते हैं कि ठीक है जी 2019 में जो आपका रेवेनु हुआ इसमें 2019 में जितने भी खर्चे आपने किये उसको मैनस कर लो और प्रोफिट निकाल के आप उस पे टेक्स पे कर दो हम आपकी बात मानते हैं हमारी इंकम टेक्स अथोटी बहुत अच्छी है मेरे बच्चे जो हम बोलते हैं वो मान लेती हैं वो विश्वास हम पे करती है तो ठीक है जी 4 लाग पे टेक्स पे करना था लेकिन फिर मेरे दिमाग में एक खयाल आया यार 4 लाग पे टेक्स कैसे पे कर दूँ मैं फिर से दोड़ के इंकम टेक्स अथोटी के पास गया बोला अथोटी भी अथोटी भी या ये 4 लाग भी हमने नहीं कमाया आप देखो ना हमने एक फनीचर भी तो परशेज किया था फनीचर जिस फनीचर पे मेरे बच्चे बैठके पढ़ रहे हैं ये भी तू मैंने खर्च किया ये भी मेरा मैनस करो तो पता है इंकम टेक्स अथोटी ने बड़े प्यार से मुझे समझाया उन्होंने कहा कि दोखो ये जो खर्चे आपने मैनस किये और हमने कुछ नहीं बोला ये वो खर्चे है जो आपने इस साल किया और उसका बेनिफिट ले लिया जो भी खर्चे आपने इस साल किया और इसका बेनिफिट ले लिया हमने बड़े प्यार से इस दस लाख में फर इससारे खर्चेम एनसept कर दिये हमने अपको कुछ भी नहीं कहा लेकिन उन्होंने कहा कि Subctar आपने 20% वूप मीं खर्च किया है मांता हूं कि यह भी आपने expense किया है यह भी आपका खर्च है मैं मांता हूं जो furniture आपने परशेज किया है क्या आपके बच्चे सिर्फ current year में इस बैठेंगे हमने कहा ना ना मैं इस furniture पे अपने बच्चों को कम से कम चार साल तक बैठाऊंगा यानि कि मेरे मुताविक इस furniture की जो life है ना मेरे बच्चे वो four years है मेरे मुताविक मैंने estimate लगाया कि चार साल तो यार furniture चलेगा यह चलेगा तो पता है income tax authority ने क्या बोला उन्हें ने कहा कि संतोज सर आपने ये खर्चे मैनस किये ठीक लगा क्योंकि इस साल के इस साल benefit ले लेकिन जो furniture आपने दो लाग का परशेज किया है दो लाग रुपे जो आपने इसमें खर्च किया है इसका benefit जो amount आपका है अगर आपको लगता है कि इस से benefit four years तक मिलेगा तो चार से divide कर दो और हर एक वर्ष आपको क्या करना है फिप्टी थाउजन फिप्टी थाउजनी खर्च करूप में दिखाना है उन्हें बहुत logical बात की मेरे बच्चे बहुत अच्छी बाते की हमारा accounts कहता है एक साल में जितना आपने benefit लिया वही आपका expense है तो income tax authority ने कहा कि two lakhs का जो furniture purchase किया चार साल तक उसका benefit मिलेगा आप चार से divide करो और जो 50,000 निकल काया उसी 50,000 को आप इस साल expense group में दिखाओ मेरे बच्चे हमने उनकी बात मान ली और 50,000 यहाँ पे expense group में दिखा दिया हमने पूछा income tax authority को कि मैं इस 50,000 का यहाँ पे क्या नाम लिखूँ उन्होंने कहा कि आप एक काम करो इसको एक नया नाम दो जिस नाम को हम बोलते है depreciation मतलब आप कहना कि एक साल में जो furniture था उसका 50,000 का value आपने यूज कर लिया मेरे बच्चे 50,000 रुपे के value आपने यूज कर ल समझे मरी बात तो आपको बताना चाहता हूँ depreciation word क्यों आया मेरे बच्चे हम जब assets पर कोई खर्च करते हैं मशीन हो गया building हो गया furniture हो गया आपका equipment हो गया मेरा camera हो गया जो कई वर्षों तक हमें benefit देता है तो ऐसे खर्चे एक साल आपके profit loss में दिखाने के बज़ा हमारा profit loss account है profit loss account का मतलब कि जहां पर income expense को manage करके profit निकालते हैं अब वो चार लाग नहीं कितना रह गया सारे तीन लाग रुपे तो सारे तीन लाग पर जो tax बनेगा हूँ हमने यहां पे pay करना है ना कि आपका यह amount pay करना है तो depreciation क्यों आया है क्योंकि कुछ ऐसे खर्चे होते मेरे दिखाते हो और उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं depreciation बोलते हैं तो मैंने फिरहाल आपको बताया depreciation word का मतलब कहां से निकला क्या इसका मतलब निकल कि आता है ठीक है ना सर जना बताओ यह furniture आपका जो two lakhs रुपीज का था यह दो लाख रुपे में 50,000 रुपे depreciate हो गया अब कितना रह गया 150 जो furniture उसकी value कितना रह गया 1,500,000 रुपे फिर अगले साल क्या होगा जी फिर अगले साल के profit loss में 50,000 रुपे खर्च दिखाएंगे अब कितना बज़ जाएगा एक लाख रुपे फिर उसके अगले साल 50,000 रुपे profit loss में दिखाएंगे अब कितना बज़ जा थे और चार साल में depreciate करना था कर दिया आपको मेरी words के बारकी को समझना पड़ेगा depreciation जो हम charge करते हैं मेरे बच्चे यह हम आपके assets का जो value है जो cost है हम जितने समय उसको use करेंगे उतने part में divide करना चाहते हैं इसलिए बाते में बताऊंगा आप चिंता ना करो पहले मैंने आपको बताया कि actually depreciation word कहां से create आपका हुआ अब मान लो मैं कभी बाहर निकला और रास्ते में आप मुझे से मिल गए और मैंने आप से पूछ दिया कि जो बताओ depreciation word जो है वो क्यों आया जी तो आप मुझे simple शब्दों में बताना कि देखो हमारे सर ने कहा है कि अगर मान लो कोई assets हमने purchase किया है जो assets कई वर्षों तक use किया जाएगा कई साल तक उसका benefit मिलेगा तो हम ऐसे assets को एक साल profit loss में खर्च करूप में दिखाने के बज़ा है क्योंकि हमने खर्च तो किया है हमने payment तो किया है लेकिन एक साल profit loss में दिखाने के बज़ा है जितने साल तक में उसका benefit हमें मिलेगा हम उस खर्च को उतने part में divide करते हैं और एक part जो current year का होगा हम उसको आपका profit loss में दिखाते हैं उस खर्च को हम जो नाम देते हैं वो नाम हमारा depreciation का होता है ठीक है बच्चो सरहां सरहां तो मेरे बच्चे अब मैं इसको मिटाता हूँ मेरा मकसद जो था यह word जो आपको पैता जब आया accounts में तो कैसे create हुआ यह आपको पहले से पता होना चाहिए actually chapter के बदकिस्मती है हम chapter को starting से एंटर लेके जाते हैं कोशन पे कोशन प्रैक्टिस करते हैं करते जाते करते जाते आगे करते पीछे भूलते जाते हैं इसलिए हमारे बच्चे यानि कि आपके साथ ऐसा ना हो इसलिए बातों को समझेंगे मेरे बच्चे बातों को समझेंगे ठीक है ना सर हाँ सर हाँ सर ये depreciable assets क्या होता है depreciable assets लिखेंगे note number two यहाँ पे लिखेंगे आप depreciable assets के पहले ऐसे लिखा देता हो पहले सुनो आप समाजी क्यों होंगे एक तो ये assets है मेरे बचे एक तो यह assets है और वो depreciable है मतलब assets जितने भी आपके होते हैं जिनकी value future में reduce होंगी जिनकी value future में कम होंगी हम उनको बोलते हैं depreciable assets तो जितने भी आप fixed assets के नाम जानते हो जितने भी fixed assets के नाम जानते हो वो machine, वो building, वो furniture, वो आपका equipment वो आपका camera, वो आपका laptop, वो आपका computer मैं कितने नाम बताऊं जितने भी fixed assets के नाम जानते हों मरे बच्चे वो सारे आपके depreciable assets होते हैं हाँ, land को छोड़कर land को छोड़कर, मरे बच्चे लिखो यहाँ पे all fixed assets, जितने भी आपके fixed assets होते हैं all fixed assets are depreciable assets all fixed assets are depreciable assets सारे assets आपके depreciable होते हैं लेकिन हमने कहा except except आपका क्या जी land पर बच्चे land जो है ना land वो आपका धर्ती मतलब जो land जो हमारी property होती है जो assets होता है ये कभी depreciate नहीं होता है हमारा accounts मानता है कि generally हमेशा land की value जो होती है वो appreciate होती है तो land को कभी land पर हम कभी depreciation चार्ज नहीं करते है land को छोड़के बाकि जितने भी assets है आपका होता है और एक बाब बता हूँ अगर land की भी बारिकी में जाओ ना तो मैं यहाँ पर land का मतलब lease hold lease hold land कहना चाहता हूँ मुझे पता है आप अभी इन सब शब्दों से आप बिल्कुल वाकिफ नहीं हो आप नहीं जान तो इसका मतलब क्या होता है लेकिन चींता ना करो एक एक शब्द को मैं समझाऊंगा ऐसे तो अगर आप से कोई पूछे कि बताओ जी कौन सा assets जो होता है वो depreciable assets नहीं होता तो कहाँ देना land land को छोड़के जितने भी fix assets होते हैं सारे depreciable होते हैं मेरे बच्चे मतलब वो सारे assets जिनका benefit एक साल से जारा समय में मिलेगा दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल हम उसको यूज करेंगे वो सारे fix assets हमारे depreciable होते हैं लेकिन land को छोड़के क्योंकि land की value के भी depreciate नहीं होती यह हमेशे appreciate होती है और land में भी कौन से land lease hold की बात करता हूँ land भी दो तरीके का होता है लिख रहा नहीं दिमांग में रखने के लिए आपको बता रहा हूँ land भी दो तरीके का होता है एक आपका free hold और एक होता है lease hold मेरे बच्चे free hold land का मतलव होता है जिसके मालिक हमेशा और हमेशा के लिए आप रहोगे हमेशा के लिए उसको हम बोलते है फ्री हो लेंड लेकिन लीज हो लेंड का मतलब होता है कि आप उस लेंड के मालिक बनते तो हो लेकिन कुछ समय के लिए 10 साल के लिए 20 साल के लिए 50 साल के लिए 100 साल के लिए तो जितने समय के लिए मालिक बनोगे वो ठीक है उतने समय के बाद फिर आप उसके मालिक नहीं रहते मेरे बच्चे इसके और भी बाते लेकिन वो बड़े होंगे तो मैं सिखाऊंगा आपको आज तो इतना समझना कि लीज होल्ड लेंड जो होता है उसका मालिक आप कुछ समय के लिए होते हो पर्मानेंटली नहीं तो जो भी चीज कुछ समय के लिए आपके पास रहेगा दो साल, दस साल, बीस साल, पचास साल चाह वो सो साल वो लीज होल्ड कहा जाएगा लेकिन जो हमेशा के लिए आपके पास रहेगा आपके बाद आपका नेक्स जिनेशन उसके बाद उसका नेक्स जिनेशन मतलब यह चलते चला जाएगा उसको हम बोलते फ्री होल्ड तो फ्री होल्ड लेंड ही डेपरिशेबल एसेट्स नहीं होता लेज होल्ड जो कि एक समय के बाद आपके पास से खतम हो जाएगा हम उसको depreciable assets कहते हैं तो land यानि कि हम किसकी बात करना चाहते हैं जी आपका sorry माफ कीजिए क्या लिखते हैं मैंने land यानि कि हम क्या कहना चाहते हैं आपका यहां पे freehold गल्स लिखा था माफ कीजिए जो freehold land होता मेरे बचे वो depreciable नहीं है लीज होल तो depreciate होगा एक समय के बाद वो खतम हो जाता आपका यह मैंने आपको बाते बताए खेर चलिए यह हमने आपको बताया कि क्या मतलब होता है depreciable assets का now depreciable life और depreciable value मैं इस बात को समझाने के लिए आपको एक example बनाऊंगा लिखी मेरे साथ example number one example number one कहता है कि cost of machine लिखो मेरे साथ cost of machine हमारा जो machine है इसकी cost कहता है कि मालो 20 lakhs का mount है 20 lakh रुपे 20 lakhs का machine आपका है मतलब जो machine आपने purchase किऊ कितने कहा है 20 lakhs रुपेज का प्रिबचे ये machine जो 20 lakhs रुपेज का है इसका कहता है estimated life estimated life आपका estimated के दो useful life या और अच्छा वर्ड में दू आपका तो estimated economic life economic life मतलब यह जो मशीन है मालो इसका life जो हमारे पास है वो आपका सुपोज़ की 10 यह यानि कि हमारे मुताबिक यह मशीन क्या होगा 10 वर्शों तक हम उसको यूज कर सकते हैं cost कितना बता है हमने यह पर जी आपका 20 lakhs रुपेज एस्टिमिटेड जो life है मशीन का कितना बता है 10 साल आपका अब सुचो ना यह मशीन अगर मैं 10 साल यूज करता हूँ 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल 6 साल 7 साल 8 साल 9 साल 10 साल अगर 10 साल के बाद मालो life खतम हो गया life खतम हो गया machine का तो उस machine को क्या करोगे आप बोलो बोलो 10 साल के बाद जब machine खतम हो जाएगा वो बरबाद हो जाएगा तो machine को क्या करोगे sir हम बेश देंगे किसी कवारी वाले को बेश देंगे तो मेरे बच्चे जब कवारी वाले को आप उसको बेश दोगे तो कुछ तो पैसा आपको मिलेगा दस वर्षों के बाद सरहां सरहां पर बच्चे हम उस अमाउंट को कहते हैं estimated estimated scrap value scrap यानि कि दस वर्षों के बाद जब इस machine को हम बेश देंगे तो हमें मानलोस machine को बेच के 2 lakhs रुपिज मिल जाएंगे 2 lakh या चलो 1 lakh रुप पे ले लो कुछ भी हो सकता है मरे बच्चे these two are estimated कोई भी आदमी exact life of assets नहीं बता सकता कोई नहीं बता सकता मुझे नहीं पता कि मैं कितने वर्ष जिऊंगा तो मैं कैसे बता सकता हूँ कि मेरे पाफ जो assets है वो कितने वर्ष तक मेरे साथ चलेगा कैसे बता सकता हूँ मरे बच्चे यह estimated life होता है कि मैं मुझे लगता है this is anuman मुझे लगता है कि यह इतने वर्ष तक चलेगा और यह जो scrap value है मैं आज exact नहीं बता सकता कि 10 वर्ष के बाद जब उसको बेचने जाओंगो तो मुझे कितना पैसा मिलेगा तो यह मरे बच्चे estimated होता है हमेशा बोले चहना बोले आप उसको क्या मानेंगे estimated ठीक है न तो यह estimated आपका है बोलता है कि आप यहां पे calculate करो कहता है कि आप यहां पे calculate करो क्या बचा करोंजे तो number one number one वह कहता है जड़ा बताऊ कि आपके assets का depreciable आपकेστε का depreciable कितना है वह कहता है कि आप जड़ा बताऊ आपके assets का वह गहीन के लिकरे हो यह लिख रहे होना यह लिखरे हा म réflचले और भी अभी तक आप मेरी बातों को सिर्फ सुन रहे थे, विडियो को पहुच करें, यहां तक लिखें, फिर क्लास को आगे बढ़ाएं, आई जो रहा, Depressival, Depressival जो आपका Life Assets का, वो पुछता है, बताओ कि क्या निकल के आएगा, और तिसरा चलो, जब बात उठी है, तो बोलता कि बताओ जड़ा, Depressival, Depressival जो आप चार्ज करोगे, Per Year, Per Year, वो कितना कितना चार्ज करोगे, यह तीन, यहां पर मेरे बच्चे मुझे Answer देने है, कि आपका Depressival Value कितना है, Depressival Life किया है, और जो Depressival Payor Charger किया जागा, कितना कितना चार्ज किया जागा, तो सुनो मेरी बात, मेरी बात सुनो, मैं आपको Solution में, पहले आपको यहां दिखाता हूँ, Depressival Value, मेरे बच्चे, Depressival Value, depreciable value का मतलब होता है ये दो को हमारा machine कितने का था 20 lakhs का 20 lakhs रुपे का तो मुझे बच्चे जो हमारे machine की cost है याने कि cost of machine cost of machine कितने का था 20 lakhs का 20 lakhs रुपे आप मुझे बताओ इस 20 lakhs में 10 years के बाद जब मैं इसको बेश दूँगा तो मुझे कितना पैसा मिल जाएगा 1 lakh 1 lakh मरे बच्चे इसका मतलब है कि इन 10 years में machine का 20 lakhs की value depreciate नहीं होगी machine के 20 lakhs की value खतम नहीं होगी मरे बच्चे इस 20 lakhs में हमें जो scrap value है assets का यानि कि जितना हम estimate कर रहे हैं कि हमें sale करके मिल ही जाएगा तो उस 20 में 1 lakh को आप minus कर दो और कोई पूछे कि बताओ आपके assets का depreciable value क्या है यानि कि वो value जो इन 10 years में depreciate हो जाएगी तो वो 19 lakhs कहा जाएगा मरे बच्चे 19 lakh रुपे यह 19 lakh रुपे की value है 19 lakhs रुपे जो आपका depreciate होगा इन 10 वर्षों के अंदर में है ना जो value depreciate होगी वो 19 है क्योंकि 20 में वन तो हमें मिल ही जाएगा अच्छा second word जरा सुनना क्या था वो वो कह रहा है depreciable life यह कहता है depreciable life यह depreciable life क्या होता है मेरे बच्चे depreciable life का मतलब होता है यह 19 लेक्स की value जो depreciate होगी वो कितने वर्षों में जरा बता यह value कितने साल में तो 10 years में यानि कि जो आपका estimated life है estimated आपका life of asset of asset ही आपका कहा जाता यहाँ पे क्या depreciable life और कितना होगे आपका 10 years 10 वर्ष सर economic मतलब यह value economic cover और भी आगे निकल के आगा मैं detail ही बताऊंगा फिलाल estimated life कितना है जी उसी को हम क्या बोलेंगे depreciable life और मेरे बच्चे अगर आपको यहाँ पे निकालना है कि depreciation यानि कि आप जो depreciation चार्ज करेंगे per year यानि कि जो आप profit loss में खर्चे के रुप में दिखाएंगे वो कितना होगा तो हमने कहा कि 19 lakhs 19 lakhs 19 lakhs की value 10 वर्ष में आहां पर distribute हो जाएगी तो मेरे बच्चे एक वर्ष में कितना निकल के आया 1 lakh 90 थाओज एक लाख नभी हजा रुप यही depreciation हो गया और यह बात genuine भी है income tax authority ने का कि यार 20 lakhs रुपे चलो आपने खर्च किया है मानता हूँ लेकिन जब इसको बेचेगो तो एक लाख तो मिली जाएगा तो फिर जो खर्चे आप अपने profit loss में दिखा सकते हो सिर्फ 19 lakhs रुपे होगा जितना genuinely आपका खर्च होगा तो उसी को क्या करो आप इसके life में divide करो और depreciation यहाँ पर निकाल दो आप समझ दो ना मैं क्या बाते कर रहा हूँ मैं बिल्कुल basic से लेके चलना हूँ ताकि आपका दिवाग बिल्कुल strong रहे हार एक point पे और दूसरा कुछ भी नहीं it's very simple हमने क्या क्या इस तरीके से आपका बताया अब दोखो शायद शब्द का meaning clear है depreciation भी मैं जानता हूँ depreciable assets सारे assets depreciable है बस land को छोड़के कौन सा freehold जो हमेशा हमेशा के लिए हमारे पास होता है leasehold land जो होगा वो depreciable है लेकि freehold नहीं है depreciable life का मतलब की estimated life आपका assets का और depreciable value का मतलब क्या होता है इस 20 lakhs में जो value आपका depreciate होगी उसको भोलते है depreciable value आई बात समझ में मेरे बच्चे सर हां सर हां आगे बढ़ाओ सर आगे बढ़ाओ मेरे बच्चे अब मैं आगे चलता हूँ हमारे कितने हो गए आपका यहां पे एक और दो आपका यहां पे हुआ यह तो example था फिर मैं आगे बढ़ता हूँ इसको मिटा देता हूँ आपने इसकी copy कर ली होगी मैं और आगे आपको लेके चलता हूँ और आगे लेके चलता हूँ एक काम कीज़े हम लोग एक चीज और बता दू कि मान लो assets की cost आपका 20 lakhs है और मेरे बच्चे इसका जो depreciable value है मतलब जो बेच कर मेरे हाथ में आएगा वो कुछ में नहीं आएगा मान लो कि जब खतम तो zero हो गया जी आओंगा और इसकी डिटेल में पहले काम करते हैं लिखो तिसरा point यहाँ पर थर्ड पूंट लिखेंगे methods methods of charging depreciation methods of charging depreciation बच्चे depreciation चार्ज करने के हमारे पास methods कौन-कौन से है methods of charging depreciation तो आप लिखो यहाँ पर methods के अंदर में number A number A आपका straight line method सरी यह क्या है अभी बताऊँगा लिखो आप straight line method बच्चे इसको हम लोग short में SLM भी कहते हैं S for straight L for line M for method आपका SLM इसको एक और भी नाम होता है बड़ छोड़ो आप एक काम करना इसके आगे जगा छोड़ देना बाद में बोलूँगा अब B लिखो second method आपका यहां पर second method जिसको हम बोलते है written written down written down value value method यानि कि अगर मैं इसको देखूँ short में तो W आपका आगया written D for down V for value method आपका W DB method इसको हम कहते हैं तो actually depreciation चार्ज करने के दो method हमारे पास हैं एक आपका straight learn method और एक होता है written down value method W DB method आपका ठीक है ना तो यह दो method हमारे पास है इनको और भी कई सारे नाम से जाना जाता है थोड़ दर बाद मैं बताऊंगा पहले मैं इसको कुछ समझाओं इसके बारे में इसके बारे में अब सुनो ना इस पे भी एक example दिखाता हूँ एक example पहले क्या था भी आईए example number two सुनो ध्यान से क्या बता रहा है कहता है कि cost of machine cost of machine आपका जो machine है वो मान लो कहता है कि आपका one lakh रुपीज का है मरे बच्चे एक लाख रुपे का एक लाख रुपे का अब मुझे इस कोशन में उसका life कितना है उसका इस crave value कितना वो नहीं बता रहा है बस कोशने क्या क्या कह दिया कि rate of depreciation यानि कि जिस rate से आपको इसको depreciate करना है rate of depreciation वो कहता है मान लो आपका 10% यहां पे दिया हुआ है 10% मेरे बच्चे 10% के rate से आपको depreciate करना है तो बोलता है कि calculate लिखे मेरे साथ calculate depreciation वो कितना depreciation charge किया जाएगा depreciation for first year पहले वर्ष का second year दूसरे वर्ष का and third year and third year यानि कि तिसरे वर्ष का कहता है कि जिए आब बताओ पहले साल का दूसरे साल का तिसरे साल का depreciation कितना चार्ज किया जाएगा by number A लिखेंगे आप यहाँ पर SLM method यानि कि straight line आपका और B लिखो आप यहाँ पर पूरा नाम लिखे लो पहले आप लिख लो यहाँ पर straight अभी आपको बेठाना दिबांग में तो आप पूरा लिखे straight line method आपका इससे कितना निकल के आएगा और में बच्चे written down value यानि कि यह आपका रहा written down value method इस दोस से कहता है कि जड़ा बताओ depreciation का निकल के आएगा आपको पता है depreciation चार्ज करने कि और भी कई सारे methods है बहुत सारे method है में बच्चे लेकिन वह study आपके छोटे level में होता हूँ जो बड़े हो जाओगे कभी CACMA CACMA करने का time आया तो वहाँ पर आपको सिखाऊंगा लेकिन फिलाल आप बहुत छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे हैं तो उस case में आपके पास दो method ए depreciation चार्ज करने का स्ट्रेट लाइन यानि की SLM शोट में और written on value यानि की WDV शोट में इसको बोलते आपको या WDV method कह देजे आप ठीक ना मैंने एक example और बनाया मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ solution और पहले लिखे मेरे साथ यहां पर number A के अंदर में number A यानि की computation of number A यानि की computation of depreciation computation of depreciation depreciation by कौन से मेथर जी पहले मैं SLM method से बात करता हूँ SLM यानि की स्टेटलर्ण method आपका हैना SLM method से depreciation क्या नहीं कल कायागा वो में बताता हूँ मेरे बच्चे जखो यह कैसे नहीं कला जाता इस वेरी सिंपल आप मुझे बताईए कि आपका cost of cost of machine कितना है बताओ जड़ा machine की आपके यहाँ पर cost कितनी है सर कहता है एक लाख लिखो ना यहाँ पर एक लाख रुपे वन लाख साथ साथ लिखना आगे पीछे नहीं पर बच्चे यह बोल लाकर जड़ा बताओ आप फर्स्ट यर का सेकेंड यर का और थर्ड यर का depreciation कितना होगा यह cost है मतलब जितने का हमें machine पड़ा है आप यह काम करो इसमें मैनस करो आप यहाँ पर depreciation आप मैनस करो depreciation और पहले मैं आपको दिखा रहा हूँ कौन सी यर का फर्स्ट यर का पहले वर्ष का depreciation आपका पहले वर्ष का बचे एक लाक रुपे का machine है आप जड़ा बताओ रेट कितना चलना है यह 10 परसेंट आपका और मैथड क्या है SLM तो कितना निकल के आएगा डखो कैसे निकालते हैं cost बताना कितना है तो आप मुझे बताओ वर्ष का 10 परसेंट कितना निकल के आगया 10,000 तो जड़ा बताओ यह 10,000 आपका यहां पर depreciation हो याद है हमने जो पहला example दिखाया था उसमें हमने machine का cost बताया था उसकी life बताई थी उसका आपका वो क्या बोलते हैं वो क्या बोलते हैं आपका हमने इस crave value बताया था तब तो हम उसके हिसाब से करेंगे जैसे पहले किया था लेकि मेरे बच्छे जब rate दिया रहेगा तो फिर tension नहीं हम method की हिसाब से कर देंगे यानि कि जितने भी cost उसका 10% लगा दिया आप तो एक लाक में 10,000 की value depreciate हो गई तो बताऊ मशीन आप कितने का बच गया यहां पर 90,000 का वन लैक में 10,000 की value depreciate हो गई तो मशीन कितने का बच गया 90,000 का बच इस 90,000 को इस 90,000 को हम लोग कहते हैं book value book value ड्यान सो वट पे चलना off machine अमारी स मशीन का book value मतलब बुक में हमारे book में जो value बच गया जो value बच गया जो value बच गया जो वैलू बच गया कितना आपका हो गया 90,000, एक लाख उर्पे में 10,000 पर डेप्रिशेट हो गया, वैलू कितना बच गया आपका, 90,000, और बचे हुए वैलू को हम क्या बोलते हैं, बुक वैलू, यानि कि बुक में जो वैलू बच गया, अगर आप यहां पर डेप्रिसेशन चार्ज करते हैं, डेप्रिसेशन, और इस पर कौन से यर का जी, सेकेंड यर का, सेकेंड यर का, तो मेरी बात ध्यान से सुनना, देखो, मेथट का नाम क्या है, यहां देखो, यहां देखो, स्ट्रेट लाइन मेथट आपका, स्ट्रेट, मेरे बचे, इसका दुसरा नाम होता है, ओरिजनल, इसका दुसरा नाम हो depreciation दिया रहेगा और आप depreciation charge करेंगे तो यह depreciation हमेशा हमेशा इसके cost पे जो इसकी original cost है कितना cost है 1 lakh इसी पे charge किया जाएगा यानि कि अगर मैं second year का depreciation निकालता हूँ तो 1 lakh रुपीज का जो आपका machine है इसका आपका 10% फिर से यानि कितना आपका 10,000 का depreciation दुबारा चार्ज किया जाएगा straight line method straight line यानि कि जो भी depreciation होगा वो बिल्कुल same चलेगा straight पहले साल में 10,000, दूसरे साल में 10,000 तीसरे साल में 10 मतलब same चलते चला जाएगा इसको बोलतो है straight line देखतो straight line ऐसे जाता है मतलब जहां भी देखो same amount of depreciation आपको दिखाएगा तो इसको बोलतो है straight आप जला बता हो 90,000 में second year का depreciation चार्ज करने के बाद वैलू कितना बजग गया sir 80,000 80,000 मतलब बच्चे इस 80,000 को कहा जाएगा फिर से book value ये book value आपका जो निकल काया याद अखना ये book value first year के एंड में था और ये second year के एंड में book value आपका निकल काया off machine मतलब हमारा assets जो है वो आपका कितने का edit house न का अच्छा आप मैं क्या करूँगा यहां पे फिर से क्योंकि third का भी पूछ रहा है मैं यहां पे depreciation चार्ज करूँगा आप कौन सी यर का third year का तिसरे वर्ष का मेरे बच्चे तिसरे साल में जब depreciation चार्ज करूँगा straight line मत समझो यहां से समझो ना original cost यानि कि जब भी हम depreciation चार्ज करेंगे जब भी depreciation चार्ज करेंगे तो हमेशा मैं उनके cost पे depreciation चार्ज करूँगा यह ब्रमा जी भी अगर आके बोल दे आपको कि ना ना इसे मत करो आप उनकी बात मत मनना कहना कि मेरे सर ने कहा है और मेरे सर कभी गलत नहीं बताते आप उनको कहना तिसरे वर्ष में भी अगर depreciation चार्ज करोगे मेरे बच्चे तो वन लैक रुपीज पर ही चार्ज किया जाएगा तेन परसेंट यानि कि तेन थाउजन का माउंट तेन थाउजन का माउंट चैना बता अब आपका machine कितने का बच गया सेवेंटी थाउजन इस सेवेंटी थाउजन को फिर से मैं क्या बोलूँगा ये हो जाएगा book value of machine हमारे machine का book value book value का मतलब होता है कि depreciation चार्ज करने के बाद उसकी value हमारे book में कितनी बची हुई है आप समझे दो न मैं क्या बोल लाओ सर हाँ सर हाँ आप चिलाओ में सर बात करो आगे तो मेरे बच्चे कुछ नहीं कहना SL में जब भी depreciation चार्ज करना है तो आप हमेशा क्या करेंगे इनकी cost पे चार्ज करेंगे और चलो अगर ऐसे तो तीन साल कहीं पूछा था अगर मान लो depreciation आप से कहे दे depreciation तो बताओ 4th year का जो depreciation होगा अगर वो straight land method है यानि कि original cost method तो कितने पर चार्ज किया जाएगा सर 1 lakh पे क्यों क्यों क्योंकि आपके सर ने नहीं कहा है ये concept ने कहा है मेरे बच्चे कि SLM में SLM में यानि कि original cost में जब भी चार्ज किया जाएगा वेल्यू कितना बच गया 60 तो ये हमारा book value निकल के आगया ये आगया book value आपका machine का of machine कब जी चार वर्षों के बाद आपका ऐसे सोवन पांचवे साल छटे साल, सातवे साल, आटवे साल 9, 10 अब हर एक साल का depreciation चार्ज कर सकते हैं एक बात या दखना बातों को मैं आपको समझाऊंगा बस समय मुझे देना आप अगर आगे की बाते अभी सोचना शुरूर करेगा तो काम खराब हो जाएगा बस मेरे साथ चलो ना मैं एक समूदर में आपको ले जाने की कोशिच कर रहा हूँ जिसका नाम depreciation है पहले मैं आपको किनारे में तेरना सिखा रहा हूँ फिर मैं आपको बीच में लेकर जाऊँगा अगर पहले में बीच में लेकर चला गया तो फिर तो आप डूब जाओगे फिर तो खतम हो जागा फिर किसको पढ़ाऊँगा जड़ा बताओ मैं इसलिए आप मेरे साथ चले दिरे दिरे आपको टेंशन ही लिना है यह हमारा एसले मेथड हा यानि कि एसले म का मतलब क्या जी स्ट्रेट लाइन यानि कि ओरिजनल को देखो ना स्ट्रेट लाइन कैसे हुआ यहां मैं दिखाऊं ज्रा बता पहले साल का डेपरिशेशन टेंथ सेकेंड यर का टेंथाऊजन थार्ड यर का टेंथाऊजन फोर्फ यर का टेंथाऊजन यह तो कोई स्ट्रेट जा रहा है हर एक साल का सेम आपका इसलिए कहते हैं स्ट्रेट ले मेथड या कह दो ओरिजनल कोस्ट मेथड आपका हम इसको एक और भी नाम से जानते हैं एक औ इंस्टॉल्मेंट जो होगा डेप्रिसेशन का फिक्स्ट होगा पहले साल में भी 10,000 दूसरे में भी 10,000 तीसरे में भी 10,000 जितने वर्षों तक आप लेकर जाओगे सब में 10,000, 10,000, 10,000 का डेप्रिसेशन निकल गया लेकिन सर मत बोलो अभी मैंने मना किया था लेकिन और इसी को फिक्स इंस्टॉल्मेंट मैथड के नाम से भी जानते हैं एक्जामे जो बोलेगा कर लेना कोई दिकत नहीं आपको यहां पर ठीक है यह पहला मैथड था आपका मैं इसको मिटाओंगा मेरे जगह की कमी मेरे बच्चे अब मैं आपको सेकेंड मैथड जो आपका सारे मेरे ही बच्चे दिखाए दे दुनिया में चाहिए वो लो लेवल हो हाई लेवल हो अपर लेवल हो और मतलब जहां भी वरें सिर्फ मेरे बच्चे दिखाए दे मैं यही चाहता हूँ और आओ जड़ा मैं अब आपको बी यानि की दिखा रहा हूँ कम्प्यूटेशन computation of depreciation depreciation इस पर कहाजी by written down written down written down value method value method आपका यहाँ पर है ना written down short में इसको क्या बोलते हैं wdv तो आप ज़रा मैं आपको दिखाओ यह क्या बोलता है लिखो मेरे साथ मेरे बचे ज़रा बताना कि आपका जो cost था cost of machine कितना था आप ज़रा बताओ machine की cost हमारी कितनी थी 1 lakh लिखो ना यहाँ पर एक लाक रुपे machine का cost था जब आपने इसमें depreciation charge किया depreciation चार्ज किया depreciation आपका first year का पहले वर्ष का ज़रा बताओ क्या rate बता रहा है rate 10% है तो और method का है पहले साल में कोई दिकत नहीं पहले साल में value क्या दिख रहा है तो आपको 1 lakh रुपेज का ही 10% आपको charge करना है यह आपको 10,000 का मांट आपका यह first year का depreciation हुआ आपको इस 10,000 को चार्ज करने के बाद value कितना बच गया 90,000 बच्छी इस 90,000 को हम कहते है book value book value है नहीं मैंने कहा था book value आपको आपको यह पर यह book value निकल का गया ठीक है बात सुमागी सरहा सरहा अब दोखो पहले साल में तो ठीक रहा अब मैं आपको दिखाता हूँ जब second year में depreciation charge करेंगे second year में depreciation charge करेंगे मेरे बच्चे ध्यान से सुनना कहता है written down value method written down मतलब जो value आपने write down किया है write down किया है जड़ा बताओ एक लाक रुपे में इस 10,000 को पहले साल का depreciation charge करने के बाद वह value कितना है जो write down किया है मतलब अब दिखा रहे हो book में 90,000 इस method में second year का depreciation charge किया जाएगा 90,000 पे चार्ज किया जाएगा return down value में क्या होता है कि depreciation जो book value जो बच गया ना बच्चे उस पे चार्ज करते हैं rate कितना जी 10% आपका यानि कि इस बार क्या होगा 9,000 का depreciation हो जाएगा फरक समझे लो aslim जो था उसमें हमेशा cost पे चार्ज किया और इसमें क्या होता कि जो value बच गया अरे हां मैं बताना भूल गया हम book value को यहां पे return down value भी कहते हैं return down value मतलब book value का यह भी दूसरा नाम होता है return down value जो value write down किया तभी इस method को कहते हैं कि जो value बच गया उस पे depreciation चार्ज करो तो यहां दखना जैसे पिछले वाले method में जो book value जहां लिखा था हम वहां भी बोल सकते हैं मतलब book value को उपर में आपका अब बताओ value कितना बच गया 81,000 मैं इसको क्या बोल ला हूँ या तो कह दो यह book value है या इसको क्या कह सकते है return down value exam में आप से पूछ सकता है return down value का मतलब क्या होता है तो आप उनको बता देना return down value का मतलब होता है आज तक का depreciation charge करने के बाद की value कितना बच गया जी 81,000 अगर हम third year का depreciation charge करते हैं इस method से depreciation मेरे बच्चे third year का तो जो value अब write down किया है मतलब book value उस पे charge किया जाएगा यानि कि इस वार depreciation कितने पर निकाला जाएगा 81,000 पर 10% बताओ कितना आ गया 80,100 परिज का amount समझे मरी बात ना SLM में हमेशा cost पे charge किया जाएगा WTV method में क्या होता है कि जो value बच गया मुस पे charge कर रहे है अब ये कितना बच गया 72,900 इसकों क्या बोलेंगे या तो book value कह दीजिए जैसे हम पहले समझाया थे या फिर इसको written down value भी कह सकते हैं दोनों का meaning accounts में सेम होता आपका ये आपका निकल के आया है अब जब depreciation आप चार्ज करते हैं 4th year में depreciation चार्ज करेंगे आपका 4th year में तो जब बताओ इस पर कितने पे charge होगा सर्ष 72,900 का और इसका 10% कितना निकल के आगया तो 72,90 मेरे बच्चे अब जो value बजगया जड़ा बताओ कितना बजगया यहां पे 72,900 में अगर मैं यहां पे 72,90 को मैंनस करो तो 65,600 बजगया हम इसे क्या बोलेंगे आप कह दो book value आप कह दो book value या इसे कह दो written down value मैं बार बार कह रहा हूं अगर कोई बाहर वाला पुछता है कि book value का दूसरा नाम बताओ तो कह देना written down value आपका written down value ही मेरे बच्चे book value का दूसरा नाम होता है बात समझ रहे हैं यहां पे सरहां सरहां आगे बताओ तो बस काम खतम हो गया मैंने आपको बताया deprecision चार्ज करने के दो मेथड हैं एक आपका straight line method और एक आपका written down value method बच्चे इस straight line method के जड़ा क्या क्या नाम थे straight line कह देगा original cost कह देगा fixed instrument कह देगा उसी तरीके से इसके भी कई सारे नाम है यहां देखो जड़ा इसका oblique में यह था ना original cost यहां कहते हैं हम यहां पे आपका diminishing diminishing value method मैं इसको इस नाम से पुकार सकता हूँ मतलब written down को इससे diminishing value depreciation की value हमेशा diminish यानि की कम होगी पहले 10 था फिर 9 हुआ फिर 81 हुआ फिर आपका कितना था 7 to 90 हुआ फिर इसका मतलब यह कम होते चला जाएगा fix installment में क्या था बिलकुल same था यहां क्या होगा depreciation हर एक वर्ष कम होते चला जाएगा कम होते चला जाएगा तो मुझे या तो written down value कहे दो या diminishing कहे दो या फिर एक नाम अगर और आपको देना है तो हम इसको reducing हम इसको reducing installment मतलब जहां पर depreciation का जो installment यानि की amount है वो reduce होते रहेगा पहले जाद आप फिर कम फिर कम फिर कम फिर कम फिर कम फिर कम और so on आपका आई बात समझ में सर हां सर हां तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास यह सारी बात होती है सर क्या इसमें कोई account नहीं बनता बनता है मेरे बच्चे मैं account बनाना भी आपको सिखाऊंगा लेकिन अभी आप छोटे बच्चे प्यारे बच्चे मैं आपको समझा रहा हूं कि actually काम कैसे चलता है तो आपने क्या देखा यहां पर अभी तक डेप्रिशेबल एसेट्स होते बस लेंड को छोड़के और लेंड में भी कौन सा जी फ्री होल्ड आपका मरवचे हमने कहाँ डेप्रिशेबल वैलू क्या होता है तो एसेट्स की जो कोस्ट है अगर उस कोशन में उसका स्क्रेब वैलू दिया हुआ है तो उसको मैनस करने के बाद डेप्रिशेबल वैलू होता है और डेप्रिशेबल लाइफ का मतलब वह एस्टीमेटेड लाइफ वह कितने वर्षत काम करेगा उसको बोलते है डेप्रिशेबल लाइफ हमने कहा डेप्रिशेबल रऄर लाइफ के लिए हमारे लेबल में चोटे बच्चे दो मेथड होता है एसलेम डॉडवी एसलेम में क्या करेंगे कि जो आपके सेट्स की कोस्ट होगे हम उस पे डेप्रिशेबल चार्ज करेंगे और WD में क्या होगा जो value बच जाएगा हम उस पे charge करेंगे ठीक ना इतनी बात है आज मेरे बच्चे बहुत जादा आज आपको नहीं पढ़ाना क्योंकि आप प्यारे प्यारे छोटे छोटे बच्चे हैं कहीं आपको जादा पढ़ाने से दिमाग खराब ना हो जाए तो मैं इसकाम करता हूँ एक काम करता हूँ क्यों ना एक और कोशन में बना के यहाँ पर आपको दिखाऊँ और इसमार आप ने पूछा था था क्या सर यहां पर अकाउंट नहीं बनता तो मैं आपको अकाउंट बनाना भी सिखा देता हूं लेजर अकाउंट आप जानते तो हो लेजर अकाउंट आप जानते तो हो मेरे बच्चे तो मैं आपको यहां पर समझाता हूं कि क्या निकल के आता है आप लिखो ना मेरे साथ यह ले लो मैं, चलो 2019 ले लो आप, कुछ भी हो सकता है, क्या जाता है, लिखना है, firm, firm purchased, firm ने purchased, a machine, a machine, machine for रुपेज 10 लेक्स, 10 लाक रुपे का machine purchased, 10 लेक्स का machine, फिर कहता है यहां पे जो आपका CGST है CGST and SGST SGST वो कहता है at the rate of 9% each अब आपको एक चीज़ बता दूँ हूँ मैं पहले कि मैं यह मान रहा हूँ कि आपने इसके पहले मेरा GST के चैप्टर पढ़ा हुआ है मेरे बचे इसका detailed discussion मैं ने वहाँ पे किया हुआ है आप वहाँ पर दुबारा पढ़ने कुछ बाते अगर आज समझ में नहीं आए तो बट ऐसा होगा नी मैं सारी बात यहां पर रिपीट भी करूँगा लेकिन ध्यानकना यहां पे मैं उन concept को भी यहां पर एड़ करते चलूँगा परिपेर परिपेर मुशीन अकाउंट पर फोर त्री यर्स तीन वर्षो का आपको यहां पर बउलसी ना है कहता है कि इस इस रेट ओफ डिप्रिशेशन गें फिर इस डेप्रिशेशन करो इANO if depreciation, if depreciation is charged, is charged at the rate of 20%, 20% per annum, per annum, by SLM method, मेरे पचे, SLM, straight line, यानि कि, आपको याद होगा, SLM में क्या बोला था, कि आपके, जो आपके assets की cost होगे, हम उस पर depreciation चार्ज करेंगे, तो SLM method आपका, और फिर आपका यहाँ पर कहता है, फिर कहता है, कि also pass, also pass, journal entry, journal entry, for purchase, for purchase of machine, आपने जो machine purchase की है, मेरे बचे, उसका कहता है कि entry भी pass करो, मतलब हमने यहाँ पर दो बात बोला है, कोशन के अंदर में, कि जब हमने purchase किया, purchase कि हमें क्या करना जी, entry pass करना है, और हमें machine account जो बनाना है, laser account, यह account पूछना मेरे बचे, वो तीन मर्शों का बना रहा है, मैं सब सिखाऊंगा, आपको बड़ा अच्छा लगेगा, आप जड़ा देखता हूं, कैसे काम होगा, सुनो, पहले तो मैं काम करता हूँ, solution में, आपको दिखाता हूँ, journal entry, journal entry क्या pass किया गया होगा, और आपका 1st January 2019, इस दिन मेरे बचे, जब हमने machine purchase किया, पता है, जब machine purchase करोगे तो entry होता है, machine account debited, machine account debited, मैंने आपको बोला हुआ है, कि machine की recording होगी, यह हमेशा उसके cost price से होगी, जब बता हो, machine की cost कितनी है, 10 lakhs, यह 10 lakh रुपे आपने क्या किया, जिब machine को record किया, इस पर जो आप GST पे करते हो, मैंने बचे, वो आप यहाँ record करते हो, input, क्योंकि हम आगे जाके इस का investment करा लेते हैं, input, आपका CGST, account debited, और फिर आपका input, इनपुट, यह आपका हो गया, SGST, account debited, तो जब बता हो, कितना हो गया, 9% each कह रहा है, तो 10 lakhs का 9%, यह नि की 90,000, और यहाँ भी कितना हो गया, 90,000, यह आपका हो गया, machine account debit, आपका machine में याद एखना, जब भी आप machine को record करेंगे, तो machine के लिए जो payment किया, वही उसकी cost मानी जाएंगी, यह जो CGST और SGST है, वो तो आपका, वो tax है, जो बाद में हम set up करा लेते हैं, तो यह हमारे assets की cost में एड नहीं होता, और two bank account, यह नहीं कि total हमने कितना pay कर दिया आपका यहाँ पे, 11,80,000, 11,80,000 यह entry में आपको समझा चुका हूँ, GST chapter के अंदर में, आप जो GST pay करते हूँ मेरे बच्चे, जो आप GST pay करते हूँ, कभी भी आपके assets की cost का पार्ट नहीं होता, यह GST हम आगे output GST से set up करा लेते हैं, इसलिए हमारे assets की cost में एड नहीं होता, हमने assets कितने का दिखाया, 10,00,000 रुपे का, लो हमने entry pass कर दिया, अब हो कहता है कि आप machine account बनाओ, machine account, तो देखो ना, मैं यहाँ पर काम करता हूँ, आज़रा आप बनाते हैं machine account, यहाँ लिखिए मेरे साथ, यहाँ पर machinery account, आप बनाएंगे machine account यह machinery account दोनों का meaning से मैं, मैं बची, यह laser account बना रहे हैं, हमने laser account अलड़ी बहुत proper तरीके से सिखा हुआ है, laser के अंदर में, मैंने सारी बातें आपको सिखा हुई हैं, तो उसी को हम बना रहे हैं, आप register का लगवाग आधा page लेना, और यह लेज़े, हमने proper format में भी काम करना शुरू कर दे हैं, इसको हम यहाँ पर date column कहते हैं, यह हमारा particulars होता है, particulars आपका होता है, यह हमारा amount column है, this is our amount column, यहाँ पर, sorry, फिर से मेरे बच्चे date column, यह हमारा particulars है, particulars, और यह हमारा amount column, है न, चलो, मैं आपके लिए, क्योंकि आप बहुत प्यारे बच्चे, मैं इसको सजावी देता हूँ, यह हमारा इस तरीके सो हो गया, और आप जानते हो ना, कि किसी भी account का, यह जो होता है, this is dr, मतलब debit side, और यह जो हमारा होता है, this is called credit side, मैं आपको वो तरीका नहीं बताऊंगा, laser account बनाने का, न मैंने पहले आपको बताया भी है, जो बकवासा है, जहां बच्चे परशान होते हैं, मैं वो तरीका बताऊंगा, जो आपको सबसे बेस्ट लगेगा, मतलब जो हम जानते हैं मेरे बच्चे, वो क्या जानते हैं, सुनी मेरी बात, यह जो machine है ना बच्चे, यह हमारा assets है, आप इस बात को जानते हैं, machine क्या है, आपका assets है, और जितने भी आपके assets होते हैं, उनका increase होना, हम क्या करते हैं, debit करते हैं, याद किजे, मैंने बताया है मेरे बच्चे, सारे assets का जो opening balance होता है, सारे assets का जो opening balance होता वो debit में आपका होता है जिसका opening balance debit में होता है उसका increase करना हम debit करते हैं और decrease करना हम क्या करते हैं? cred करते हैं मतलब machine जब भी वड़ेगा तो debit करूँगा घरेगा तो cred करूँगा यही बतायाने मैंने सर हां सर हां अब सुनो मैं क्या करूंगा यह देखो हमने मशीन पर्चेज किया आप बताओ मशीन पर्चेज करने से मशीन आपके पास फर में बढ़ गया कि कम हो गया फर इंक्रेज कर गया तो प्रवचे मशीन के इस साइड में एंट्री आएगा और यह कब मशीन पर्चेज किया था फर जनवरी 2019 इस दिन पर हमने मशीन पर्शेज किया नजर डालो यहां नजर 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 यहां देखो जब हम मशीन अकाउंट बनाते हैं मरे बच्चे अगर यह डेविट में है अगर यह डेविट में है तो फिर आपका पोस्टिंग डेविट में आएगा और नाम हमेशा लिख मरें बच्चे मानता हूं कि जब मशीन अकाउंट बनाऊंगा तो नाम निचे वाले का आएगा लेकिन जो अमाउंट होता है ना वो जिस अकाउंट को बनाते हैं उसी के आगे का अमाउंट लिखा जाता है यानि कि 10 लाग रुपे यह बक्वास तरीका है मशीन अकाउंट बनाने का मैं आपको कसम खाके बोलता हूं कि थोड़ा सा आगे चेप्टर को बढ़ने दोना थोड़े से कुंसेप को आगे और बढ़ने दोना मैं आपको ऐसे जनल एंट्री देखके नहीं कराने वाला मैं तो फटा-फट तरीका बता हूँगा कि ऐसे डेप्रिसेशन एकाउ से तो टू-बैंक अकाउंट और मशीन कितने का लिया 10 लैक्स का तो एंट्री हमारी कंप्लिट होगे खेर चोटे बच्चे आप ऐसे समझे मशीन में क्या बोला टू-बैंक अकाउंट और अमाउंट उसके आगे का यह रिकॉर्ड हो गया मरे बच्चे यह हमने क्या क्या आपका डाइग्राम आप भी बना लो जहां भी जगा आपके पास होगा बता आप मशीन कप परचेज किया था 1st जनवरी 2019 को यह मरे बच्चे आपने मशीन परचेज किया था आपको डेपरिसेशन चार्ज करना है तुझरा बता इसका पहला साल कब ख़तम हो कितने साल का प 2nd year end होगा 31st December 2020 को और 3rd year end होगा 31st December 2021 को यह 3 साल की कहानी है मेरे बच्चे 3 साल कहानी है सुनो ना देखो तो मेरी बात आज हमने क्या-क्या मशीन को परचेज कर लिया तो मशीन को परचेज करने की entry हमने यहाँ पर दिखा दी अब समय आगे चला और चलते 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 चलत मुले बच्चे उस एक साल का आपको यहाँ पर डेप्रिसिशन चार्ज करना पड़ेगा मशीन आपने एक साल यूज कर लिया तो एक साल जितना यूज किया उतना डेप्रिसिशन चार्ज कर दो आऊ ना मैं डेप्रिसिशन चार्ज कर दो सिभी इतना बताओ मशीन को अगर depreciation charge करने से machine की value बढ़ेगे कि कम हो जाएगी कम हो जाएगी अरे तिखाया दो था machine एक लागा था 10,000 depreciate था तो 90 का बच गया कम हो जाएगा ना और machine का कम हो ना हम क्या करेंगे क्रेड करेंगे तो साल के end में यानि कि 31st December 2019 को मेरे वच्चे है ना इसका end आप यहां लिखेंगे by depreciation machine की value यहां पर क्या हुआ depreciate हो गया by depreciation आपका यहां पर कितना depreciate हो गया जी तो कहता है कि 20% की साब से बताओ 10,000 का 20% कितना होता है 2,000 का मौट दो लाग उर्पे से machine depreciate हो गया समझे ना machine asset से बढ़ना debit घटना क्रेड करेंगे तो machine 10,000 का परचेज किया debit किया 2,000 का depreciate हो गया बताओ 2,000 से value कम होने के बाद 31st December 2019 को machine की value कितनी बज़ गई buy balance CD साल का end हो गया मैं इसको close कर रहा हूँ तो 10 में 2,000 का यूज कर लिया तो मुझे बच्चे का खेर लगता है यह तो मेरा एक साल का बच्चा वो भी बनाते रहता है यह 10,000 का amount आपका यहां चला गया और 10,000 का यहां पर accounts आपका closed हो गया पहले साल का हमने depreciation चार्ज कर दिया आप समझे मरी बात ना फर्स एर का हमने depreciation चार्ज कर दिया मरी बच्चे दस लाग का मशिन दो लाग से depreciate हो गया आठ लाग का बच गया अब हम सेकेंड एर में आते है जो इसका closing है वो अगले साल का यह यह फर्स जनवरी 2020 में यह आपका opening balance record होगा 2 balance BD आप जानते है तो हो जो पिछले साल का end का balance है वो अगले साल का starting balance बन जाता है 10 lakhs का mount 8 lakhs का mount हो रही है आपका 8 lakhs का अब यहाँ देखो यहाँ देखो अगले साल क्या हुआ फिर समय आगे चला चलते चलते एक सल और उजर गया फिर से आप यहाँ पर depreciation चार्ज करोगे और जब भी depreciation चार्ज होगा आपके assets की value गीरेगी तो आपने क्या क्या अगले साल यानि कि 31st December 2020 को हम लोग क्या करेंगे विल राइट by depreciation फिर से हमने क्या क्या assets पर depreciation चार्ज किया आपका by depreciation account कितना जी method क्या है इस से लिम आपका कहां गया straight line यानि कि जब भी हम depreciation चार्ज करेंगे तो cost पे यानि कि second year में में जो depreciation चार्ज होगा वो again आपका इस 10 lakhs रुपिज का कितना परसेंट जी आपका 20 परसेंट में बच्चे हमेशा आपको cost में चार्ज करना यानि कि again 2 lakhs का माउंट यहां निकल किया देखरो पहले साल भी दूसरे साल भी है फिर इस साल का end हो गया 31st December आपका 2020 आपने लिखा यहां पे by balance CD carry down CD मतलब कि जितना carry किया जी 8 में से 2 lakhs depreciate हो गया तो अब उसकी book value कितनी बज़ गई 6 lakhs का माउंट और यह दूसरा साल भी हमारा खतम हो गया यह लिजे 8 lakhs यहां पे दिख रहा है और 8 lakhs यह तो totaling है कि दोनों साइट का totaling बराबर आना चाहिए आपका ठीक है ना तिसरे साल में आजाओ तिसरे साल में 1st January आपका 2021 यहां पे आपका assets का 2 balance BD मेरे बच्चे यह दुनिया का दस्तूर है मेरे बच्चे कि जो पिछले साल का end का balance होगा वो अगले साल के starting का balance होगा अगर कल रात को आपके पापा ने आपके गाल पे एक थपर मारा था और 5 अगर यहां पे अंगुलियों के दाग अगर थे हैं तो अगले साल के मतलब अगले दिन के सूबह में उठोगे तो पाँच ही अंगुलियों के दाग आपको दिखाए देंगे अगर आपको विश्वास नहीं है तो आपे काम करना आज रात को पापा को बोलना कि पापा जोड से तमच्चा मुझे मारो और देखना कल सूबह में उतने ही दाग आपको दिखाए देंगे पिछले साल का जो क्लोजिंग होगा वो अगले साल का ओपनिंग बनेगा ही बनेगा वही आपका निकल के आता यहां पे सर्मार ने पिटने की बात क्यों करते हूँ क्यों कि उसी से बाते आपको समझ में आती है उसी से बाते आगे बढ़ो 21 चला अगले साल और देखो फिर से हम यहां पे क्या करेंगे डेप्रिसेशन चार्ज करेंगे जब डेप्रिसेशन चार्ज होगा तो 31st December 2021 को आप यहां लिखेंगे बाई डेप्रिसेशन आप लिखेंगे बाई डेप्रिसेशन अकाउंट और मरे बच्चे फिर से क्योंकि SLM है SLM में जब भी चार्ज करूँगा तो कोस्ट भी तो चार्ज करूँगा चार्ज करने के बाद बाई बैलनस फीडी कितना बच गया तो 6 में 2 डेप्रिसेट हो गया यानि कि 4 लेक्स कम आउट 4 लेक्स कम आउट मरे बच्चे यानि कि यह आपका यहां पर बराबर हो गया ऐसे कहानी चलते चली जाएंगी और यह डेप्रिसेशन तब तक चार्ज किया जाएगा जब तक कि एसेट फुली आपका डेप्रिसेट न हो जाए यहां पर एक्शली सिर्फ 3 साल की बात करा था 3 साल का चार्ज किया वो चौथे 5 साल का बोलता तो उसका भी चार्ज कर देता है मेरे बच्चे लेकिन बोला नहीं मैं काम करो क्या पांच साल चार्ज कर दो क्या कर दो क्या सर कर दो आप तो लो लो आपके खाते मेरे बच्चे 5 साल तक दिखा देता हूं क्या जाता है समय बहुत है आपके पास भी मेरे पास भी मशीन एकाउंट फॉर लिग दो फाइफ येर्स कोशन के अंदर में आउना करते हैं क्या जाएगा थुरी प्रैक्टिस ही तो हो जाएगी अगले साल यानि कि फर्स जनवरी आपका 2022 अगले साल क्या होगा ये कहानी पांच साल का बन जाएगा चार पांच और फिर से बचे डे यानि कि 31st December 2022 को आप क्या करेंगे आप लिखेंगे यहां पर बाई डेप्रिसेशन डेप्रिसेशन आपने यहां पर चार्ज किया कितना जी तो अगेन मेरे बचे 10 लेक्स का 20 यानि कि 2 लेक्स का माउट ये जो ब्रैकेट में यहां लिखा था ना एक्जाम में लिखो ना ल लो ये भी हमारा साल खतम हो गया यहां फोर लेक्स और यहां पर फोर लेक्स का माउट देखरो आप यह टोटलिंग हमरे बच्चे दोनों साइड का यह फोर फोर हो गया आप अन्तिम वर्ष में आता हूं पांच वे साल में तो 1st January 2000 आपका 23 है ना इसका end इसका starting हो जाएग टू बैलन्स बीडी और अमाउंट कितना आपका है यह 2 लेक्स का माउट आपका 2 लाख रुपे का माउट पांच वे साल में क्या करेंगे आप यहां पर 31st December 2023 को आप लिखेंगे यहां पर बाई डेपरिसेशन बाई डेपरिसेशन मेरे बच्चे पांच वा वर्ष है अंति डेपरिसेट हो गई यानि कि अब मेरे बच्चे यहां पर बाई बैलन्स सीडी बाई बैलन्स सीडी जो है वह आपका निल हो जाएगा मतलब अकाउंट्स क्लोजड हो गया और काम खतम हो गया अब आने वाले समय में हम डेपरिसेशन नहीं चार्ज करेंगे क्योंकि एसेट पर दिखा भूतों की तो यह हमने क्या तो अब आपको एसलिम से डेपरिसेशन चार्ज करना दिखाया पांच बर्शों का मेरे बच्चे मैंने सिभ आपको एक एंट्री धिखाया स्टार्टिंग में कैसे किया जाएगा अगली क्लास में क्या क्या करूंगchin अगली क्लास मे एक और simple question उठाऊंगा WTV method से कैसे किया जाएगा और मैं इस पार तो सिर्फ एक entry दिखाया ना अब उसमें हर एक साल की entry दिखाऊंगा कि depreciation charge करने का क्या entry होगा बहुत मज़ा आने वाला है और याद रखना अगली class में कुछ ऐसी बाते बताऊंगा जो सिर्फ और सिर्फ आपको पता होगा बाकी बचों को उतनी बाते जानने के लिए कम से कम अभी 8 से 10 साल वेट करना होगा मेरे बच्चे लेकिन आपके लिए नहीं क्योंकि आपके लिए अगले ही class वो important बनेगी इस बात को समझने के लिए आज class में यहीं पर रोकता हूँ आज class यहीं रोकता हूँ अगली class में आने के वेट करता हूँ अभी बुक के किसी question को touch नहीं करना है नहीं आपके दिवाग में कोई इस और का सवाल आने देना है मिलूँगा मेरे बच्चे अगली class में तब तक आप सब को बाइबे टाटा बाइबे टाटा बाइबे टाटा थेंक्यू बच्चे